गुड इवनिंग <clears throat> कैसे हो भाई? सर आपने धोखा दे दिया। बेटे मैंने धोखा नहीं दिया। सर वीडियो अपलोड हो जाना चाहिए था एक तारीख को, पाँच तारीख को आपने किया नहीं। ठीक है जी, गलती हो गई। एक तारीख और पाँच तारीख वाला वीडियो अभी ये दस तारीख के पहले पहले अपलोड हो जाएगा और दस तारीख को जो हमारा प्लानिंग था वो हो जाएगा। ठीक है जी, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आराम से हो जाएगा। मैं जानता हूँ एग्ज़ाम पास में आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपका शेड्यूल, और उस शेड्यूल के हिसाब से मुझे क्लास देनी चाहिए थी, मैं नहीं दे पाया, कोई बात नहीं, मैनेज करना पड़ेगा आपको। दूसरा मैं ये कहना चाहता हूँ, इस वीडियो, इस लेक्चर के बाद ये वीडियो अपलोड होगा, इसके जस्ट थोड़ी देर बाद मैं और एक वीडियो अपलोड करूँगा, लेकिन वो रहेगी कुछ स्पेशल क्वेश्चन है जिसको आपको इस अटेम्प्ट के लिए करके जाना है। एक घंटे का लेक्चर, उसमें तीन चार क्वेश्चन मैंने एक्स्ट्रा, जो जो बच्चे मुझसे क्लास लिए हैं वो पक्का ये वीडियो, इसके बाद वाला वीडियो पक्का देखोगे। ठीक है, कुछ है नहीं है, आप एक घंटे का आपको एक घंटा भी नहीं लगेगा, आप पंद्रह बीस मिनट में ख़त्म कर दोगे, पर प्लीज़ एक बार देख लेना कि क्या क्वेश्चन है। ठीक, तो आज क्या करवाने वाले हैं सर, हमारा जो एक तारीख का था वो नहीं हो पाया था, उसको मैं ख़त्म करता हूँ आज। और सर उसका नाम क्या है, उसका नाम है international financial management, international financial management. और ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे बहुत खुश हो गए होंगे क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ये चैप्टर उनको नहीं है, तो बेकार की बात है। आपका जो चैप्टर नंबर इलेवन है एफ डी आई, वही वाला चैप्टर है साहब। अच्छा सर ये वही वाला है कि? हाँ जी ये वही वाला चैप्टर है, और करना है ओल्ड सिलेबस वाले बच्चों को भी करके जाना। अगर मैं आपसे कहूँ कि ये चैप्टर है क्या, ये चैप्टर कुछ भी नहीं है, कैपिटल बजटिंग है। कैपिटल बजटिंग याद है ओल्ड सिलेबस वालों को तो कोई दिक्कत की बात है, न्यू सिलेबस वालों को कैपिटल बजटिंग है नहीं है, इसलिए समस्या है। कैपिटल बजटिंग में होता क्या था, हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाते थे, लगाने वाले होते थे, और हम लोगों को ये डिसाइड करना होता था कि उस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना भी चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, और हम एनपीवी निकालते थे। कैसे निकालते थे? Present value of cash inflow minus present value of cash outflow. तो सर इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में क्या कुछ नहीं है। इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आपको प्रोजेक्ट में ही पैसा लगाना है, बस इतनी सी बात है कि पैसा इंडिया में नहीं लगेगा, पैसा इंडिया के बाहर लगेगा। अगर मैं सीधी सीधी बात आपसे, it means हम फॉरेन कंट्री में अगर इन्वेस्ट करते हैं तो जो पैसा आएगा, अब देखो समस्या क्या है, एनपीवी निकालने में समस्या नहीं है, लेकिन अगर आप विदेश में इन्वेस्ट करते हो तो प्रॉब्लम क्या आ रही थी? प्रॉब्लम ये आ रही थी कि जो आएगा, मान लो यूएस में इन्वेस्ट कर, वो आएगा डॉलर में, जो लगेगा वो रुपया में। सर रुपया में कहाँ लगेगा? वहाँ भी तो बेटे वहाँ भी डॉलर लगाना पड़ेगा। ओके, तो जितना डॉलर लगने वाला है उतना मैं रुपया यहाँ से उधार लेकर लगा तो दूंगा, लेकिन जो करेंसी आएगी वो तो डॉलर्स में आएगी, और डॉलर्स में आएगी तो उसको पहले मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा, और कन्वर्ट के लिए मुझे एक्सचेंज रेट चाहिए, और एक्सचेंज रेट कब के चाहिए? फ्यूचर के, जो बड़ा मुश्किल है। फ्यूचर में एक डॉलर एक साल बाद कितने का होगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, तो समस्या सिर्फ हमारे एस्टिमेशन में आ रही है, बाकी कुछ नहीं है, बाकी सिंपल है। और फिर हम आईआरपी यूज करेंगे या परचेसिंग पावर पैरिटी, और मुझे पूरी उम्मीद है कि फॉरेक्स आपने पढ़ा हुआ है तो आपको आईआरपी पता है, आपको परचेसिंग पावर पैरिटी पता है। एक्सचेंज रेट निकालने के लिए दो फैक्टर में से कोई भी एक फैक्टर यूज करेंगे। सर समझाने की कोशिश मत कीजिए, रिवीजन करवाइए। हाँ बिल्कुल सही, सॉरी। चलो आ जाते हैं इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ओल्ड और न्यू दोनों के लिए एप्लीकेबल। तो पहले बिना एग्जाम्पल के मजा नहीं आएगा, और ये लेते हैं एग्जाम्पल। बोले आप हो इंडिया में, आपको यूएस में प्रोजेक्ट लगाना है, कितने डॉलर का? एक लाख डॉलर का प्रोजेक्ट लगाना है, और एक लाख डॉलर का प्रोजेक्ट एक लाख डॉलर लगेंगे, और फ्यूचर में जो कैश इनफ्लो आएंगे वो आएगा डॉलर फिफ्टी थाउजेंड फर्स्ट ईयर में, dollar forty thousand second year में, dollar thirty five thousand third year में। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। पर समस्या है कि वो जो डॉलर हम एक लाख रुपया, एक लाख डॉलर लगाएंगे उसको लाएंगे कहाँ से? हमें इंडिया से डॉलर खरीद के यूएस में लगाना पड़ेगा। तो एक लाख डॉलर खरीदने के लिए आज का एक्सचेंज रेट, जिसको आप स्पॉट रेट बोलते हैं, मान लो कितना रुपया है, पचास, तो उस हिसाब को से आपको कितना रुपया लगेगा? पचास लाख रुपया लगेगा। पचास लाख रुपए हम इंडिया से उधार लेंगे, और उधार कहाँ से लेंगे? कहीं से भी उधार लो तो आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना पड़ रहा है? दस परसेंट। याद है कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होता था? डिस्काउंटिंग करने के काम आता था। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आती है हमको कि पचास लाख रुपए इंडिया से लेना है, यहाँ से उधार पब्लिक से, जिनको हमें दस परसेंट के साथ वापस करना है। ठीक है, लेकिन वो जो पैसा उससे हम क्या खरीदेंगे? डॉलर, और उसको हम विदेश में लगा देंगे यूएस में, और उससे हमें इतना कैश इनफ्लो आएगा। बताइए हमें प्रोजेक्ट करना है कि नहीं करना है? बस तो सिंपल एनपीवी पचास लाख तो पता है, लेकिन सर इनफ्लो, तो सर इनफ्लो तो डॉलर्स में दिया है बेटे, पर उसको किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा? रुपीस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और रुपीस के लिए क्या चाहिए? Exchange rate.
फ्यूचर फर्स्ट ईयर का एक्सचेंज रेट, सेकंड ईयर का एक्सचेंज रेट, थर्ड ईयर का एक्सचेंज रेट तो हमें पता ही नहीं है। फिर क्या किया जाता है? फिर कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन तो दिया रहेगा। भगवान अगर एक्सचेंज रेट दे दे तो हमारा टेंशन ही खत्म, पर एक्सचेंज रेट नहीं दिया है तो फिर कुछ इंफॉर्मेशन दिया है और दिया है इन्फ्लेशन रेट। इंडिया में आठ परसेंट, यूएस में बारह परसेंट, और जहाँ का इन्फ्लेशन रेट कम होता है वहाँ की करेंसी वीक होती है। तो यार एक्सपर्ट हुआ फॉरेक्स में, ठीक है सर, छोड़ो ना, आप ज़्यादा फॉरेक्स मत बताइए, यहाँ सिर्फ इसी की बात कीजिए। चलो ठीक है जी, तो क्या करें अब इनको यूज करके मुझे क्या निकालना पड़ेगा, एक्सचेंज रेट। कब का, first year, second year, third year, बस इसको बोलते होम करेंसी। दो अप्रोच से क्वेश्चन बनाए जा सकते, एक होता है होम करेंसी अप्रोच और एक होता है foreign currency approach. Home currency approach में जो बाहर की करेंसी है उसको हम कन्वर्ट कर देंगे होम अपनी करेंसी में और क्वेश्चन बना लेंगे, एनपीवी आ जाएगा। और सर दूसरा, दूसरा है जो बाहर की करेंसी है उसे उसी करेंसी में रहने देते हैं और एनपीवी निकाल लेते हैं। This is foreign currency approach. खास बात सुनो, एनपीवी दोनों में इक्वल आएगा, एक जैसा, ठीक है सर, ओके। तो अब होम करेंसी अप्रोच फॉरेन, तो पहला काम हम कौन सी अप्रोच से कर रहे हैं, home currency approach. Home currency approach we convert foreign currency into home currency, ठीक है। इसके लिए हमें क्या चाहिए, exchange rate first year second year, और हम किसका यूज कर रहे हैं, हम परचेसिंग पावर पैरिटी। और परचेसिंग पावर पैरिटी का फॉर्मूला है एस्टिमेटेड स्पॉट रेट निकालने का, spot rate one plus inflation, one plus inflation. यहाँ अगर रुपीस है तो ऊपर भी रुपीस का इन्फ्लेशन आएगा, अगर यहाँ डॉलर है तो ऊपर डॉलर का आएगा। ये बात मैं कहाँ समझा चुका हूँ, फॉरेक्स में। यहाँ रुपीस है तो ऊपर इन्फ्लेशन रेट कहाँ का आएगा, रुपीस का। सर ये तो याद करवा रहे हो आप, रटवा रहे हो। हाँ जी, अब भी तो ऐसे ही समझो, कॉन्सेप्ट के लिए टाइम गया और आप कॉन्सेप्ट अब समझने की कोशिश भी मत करो, ठीक है। अगर, अगर नहीं है तो कॉन्सेप्ट आपका बिल्ड नहीं है तो अभी बनाने की जरूरत नहीं है, रट्टा मारो। One point one point one two. ये कब का आया, फर्स्ट ईयर का। अब इसी को मैंने बेस ले लिया और ये कब का एक्सचेंज रेट, सेकेंड ईयर का, फिर इसको बेस लिया तो ये कब का, थर्ड ईयर का हो गया। फिर तो लगा कितना है, पचास लाख। आ कितना रहा है, आ रहा है सर इतना डॉलर्स। तो सर जी उसको कन्वर्ट कर लीजिए किससे में, इंडियन करेंसी में। तो इंडियन करेंसी में इतना आ गया। ये पैसा कब आ रहा है, फर्स्ट ईयर में, ये सेकंड ईयर में, ये थर्ड ईयर में। डिस्काउंटिंग रेट आपको कितना लेना है, दस परसेंट। तो दस परसेंट डिस्काउंटिंग रेट ले लिया आपने और माइनस क्या कर दिया, पचास लाख। तो आंसर आ गया माइनस में Nine two six two five negative, क्या प्रोजेक्ट रिजेक्ट कर देना चाहिए? यस, बिल्कुल सिंपल। और सुनो, क्वेश्चंस ऐसे ही आने, आप ये मत समझिए कि क्वेश्चन बड़े मुश्किल, बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे। बड़े बड़े क्वेश्चन सोलह नंबर के आते हैं, है उतना टाइम आते ही उतने बड़े क्वेश्चन नहीं सर। सर दूसरा अल्टरनेटिव क्या था? दूसरा और एक अल्टरनेटिव है हमारे पास, ये एग्जांपल जिसको हम बोलते हैं फॉरेन करेंसी अप्रोच। सर उसमें क्या करते थे, सेम एग्जांपल है, बस इस बार मैं डॉलर में ही एनपीवी निकालूंगा, डॉलर्स में ही, पर मुझे यहां का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, यहां के लोगों की रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न क्या है ये निकालना पड़ेगा। और एक बात सोचो, महंगाई की बात करो, अगर इंडिया में रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है टेन परसेंट, हालांकि यहाँ का इन्फ्लेशन रेट कितना आठ परसेंट, तो जहां बारह परसेंट इन्फ्लेशन रेट होगा वहां का required rate of return already ज्यादा होगा। मेरी बात समझने की कोशिश, दस परसेंट है, दस परसेंट है रिक्वायर, कितने परसेंट के लिए? आठ परसेंट के लिए। तो बताओ बारह परसेंट के लिए रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना होगा? ये मैं एक आइडिया दे रहा हूं, पता लगा तुमने, आप लोगों ने इसी को, इसी को, अ, यूनिटरी मेथड कर लिया, एक आइडिया दिया कि ऐसा है कि दस परसेंट, दस परसेंट को हम बोलते हैं वन पॉइंट वन जीरो, तो one point one zero required rate of return है इन्फ्लेशन रेट वन पॉइंट जीरो एट के लिए, तो वन पॉइंट वन टू के लिए रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न और भी ज़्यादा होगा, और कितना है one point one four zero seven. Formula लगाया, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न किस में निकालना है? डॉलर में, क्योंकि मैं कौन सी अप्रोच से कर रहा हूँ? Foreign currency. One point one zero divided by one point zero eight into one point one two, तो ये आ गया। और फिर मैंने डॉलर्स को ही किससे, वहां के, क्योंकि डॉलर है तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न भी किस में चाहिए? डॉलर में चाहिए। और एनपीवी आ गया, और ये जो एनपीवी आया, एनपीवी मतलब प्रेजेंट वैल्यू, तो उसको अभी के एक्सचेंज रेट से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये इंडियन रुपीस में आ गया एनपीवी। और पिछले क्वेश्चन में भी किस में आया था? इंडियन रुपीस में। और मैंने कहा था दोनों में एक जैसा ही एनपीवी आता है, और क्या दोनों में एक जैसी आया? रिजेक्ट। और यहाँ भी क्या आएगा? रिजेक्ट। पॉजिटिव कैसे आ गया भाई? रिजेक्ट। सर दोनों में एक जैसा कहाँ से आया? इधर तो nine to to eight nine है और इधर किधर गया भाई क्वेश्चन, और इधर है nine to six to five. आप कैसे बेटे देखो, आप CA Final में हो, क्यों डिफरेंस आ रहा है? आप भी आईसीएआई की तरह बनने की कोशिश मत करो कि बिल्कुल हम बिल्कुल एक एक रुपया चेक करेंगे, बेकार की बात है। कुछ फ्रैक्शन वगैरह की वजह से अंतर आ गया होगा, पर मेरी बात समझ, दोनों में आंसर एक जैसा ही आएगा हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो बस खत्म, चैप्टर ही खत्म। सर क्या पढ़ा हम लोगों ने, कुछ है ही नहीं है। मैंने कहा ना बड़ा सिंपल है, दो तरीके हैं, एक है होम करेंसी अप्रोच, एक है foreign currency approach. Home currency approach में करते क्या है, जो फ्यूचर में डॉलर आने वाला है उसको कन्वर्ट कर देते हैं उस समय के एक्सचेंज रेट से, किसमें, होम करेंसी में कन्वर्ट कर लिया और उसको डिस्काउंटिंग कर देते हैं, यहाँ का require rate of return use करते हैं। दूसरा कौन सा, फॉरेन करेंसी अप्रोच, उसमें वही करेंसी रहने देते हैं, बस हमारा जो डिस्काउंटिंग रेट है उसको चेंज कर देते हैं और उसको वहां का डिस्काउंटिंग रेट बना देते हैं और उससे एनपीवी निकाल लेते हैं, दैट्स इट। और एनपीवी तो पता है पॉजिटिव हो तो एक्सेप्ट, नेगेटिव हो तो रिजेक्ट। हो गया सर? यस। क्या खत्म हो गया? यस। बस क्वेश्चंस बनाने हैं, कोई टाइम पास नहीं करूंगा मैं, क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। ये लो भाई, वाह सर, मतलब पहला ही क्वेश्चन आप बिल्कुल ना कसम से बेटे, पहला ही क्वेश्चन बड़ा सा हो जाने दो ना यार, टेंशन, छोटे मोटे क्वेश्चन क्या रिवीजन करना, बड़े बड़े कर लेते हैं काम। सर पहली बात, बड़े क्वेश्चन आएंगे कि नहीं, बड़े क्वेश्चन नहीं आएंगे, पर ये आ सकता है, ये बड़ा क्वेश्चन है ही नहीं एक्चुअली। ठीक है सर, करवाइए। है क्या लिखा, OJ limited, a supplier of leather goods to retail in the UK and other Western European country. ठीक है, कोई ओजे लिमिटेड है जो एक्सपोर्ट करता है। The company is considering entering into a joint venture with manufacturer in South America. South America में प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं। पहली बात अच्छे से समझ लो, इंडिया कहीं भी इन्वॉल्व नहीं है क्योंकि पीएलसी है, ओजे लिमिटेड है, लिमिटेड है तो होना चाहिए था, पर अब पता नहीं, देखते हैं। अच्छा दो अलग अलग कंपनी, छोड़ो ना, आगे बढ़ते हैं, काम काम की चीज देखो ना सर। दो कंपनी जॉइंट वेंचर में साउथ अमेरिका में प्रोजेक्ट लगा रहा है, ठीक है, और प्रॉफिट कैसे बांटोगे, equally, 50% of limited liability company, ठीक है। हम लोगों को पाउंड फोर लाख फिफ्टी, अच्छा हम यूके के हैं तो बेटे हम लोगों को कितना रिक्वायरमेंट है, pound four lakh fifty thousand of the initial capital is being provided by OJ Limited and equivalent in South American dollars. बेटे एक हम, हम यूके के, हमारी करेंसी कौन सी है, पाउंड, तो हमें लगाना पाउंड चार लाख पचास हजार और दूसरी कंपनी साउथ वो भी लगाएगी उतना ही पाउंड, उतनी ही करेंसी उनकी साउथ अमेरिकन डॉलर चलती ना, उसमें दोनों इक्वल है। जो भी कमाएंगे फिफ्टी परसेंट हम रखेंगे, फिफ्टी परसेंट वो रखेगी सामने वाली कंपनी, ठीक है। सर सामने वाली कंपनी कितना लगा रही है बेटे, उसको छोड़ो ना, वो कितना लगा, हम अपनी बात करें, अपना काम करें।
ठीक है, the manager of joint venture expect the following net operating cash flow which are in nominal term. Nominal term मतलब इसमें सब इन्फ्लेशन ऐड हुआ है ऐसा। चलो ठीक है ना, आप इन्फ्लेशन के चक्कर में आ जाओगे। बोले क्योंकि साउथ अमेरिका में प्रोजेक्ट लग रहा है तो पहले साल इतना साउथ अमेरिकन डॉलर, दूसरे साल इतना, तीसरे साल इतना, और एक्सचेंज रेट thank God दिया हुआ है। और सर पिछला जो एग्जाम्पल किया उसमें दिया ही नहीं था, तो कुछ और इन्फॉर्मेशन दी थी, मुझे मजबूरी में एक्सचेंज रेट निकालना पड़ रहा था। यहाँ एक्सचेंज रेट दिया और पाउंड का एक्सचेंज रेट दिया, मतलब साउथ अमेरिकन डॉलर पर पाउंड ऐसा है। ठीक है सर, ठीक है, एक पाउंड इज इक्वल टू इतना South American dollar. For tax reasons, the company to form specifically for the joint venture will be registered in South America. ठीक है भाई, ignore tax, thank you. Assuming you are financial advisor written by OJ Limited to advise on the proposed joint venture. Calculate the NPV project under two assumption. NPV निकालना है, दो assumption है। डिस्काउंटिंग रेट आठ अठारह परसेंट यूज करना है, तो ज्यादा एक्स्ट्रा मत दिमाग चलाना कि ये डिस्काउंटिंग रेट वहां का यहाँ का, अठारह परसेंट यूज कीजिए, खत्म करो। साउथ एजम्पशन, दो एजम्पशन से क्वेश्चन। एजम्पशन नंबर वन लिखा, South American country has exchange control which prohibit payment of dividend above 50% of annual cash flow for first 3 years of the project. The accumulated balance can be repatriated at the end of third year. सुनो वो क्या बोल रहा है, आप कहाँ के हो सर? सर हम यूके के। प्रोजेक्ट कहाँ लगा है? प्रोजेक्ट लगा है साउथ अमेरिका में। तो वहाँ की गवर्नमेंट का ये कहना साहब आप कमाओ कोई दिक्कत नहीं, ओजे पीएल से आप कमा, कमा सकते हो, ओजे लिमिटेड, लेकिन सुनो जितना आपका शेयर है, जितना आपका डिविडेंड, शेयर बोलूं या डिविडेंड एक ही बात है, जितना आपका बनता है पहले साल में आपने कमाया, ओके, जितना कमाया आधा साउथ अमेरिकन कंपनी का, बोले ठीक है, वहां की गवर्नमेंट समझा रही, बोले आधा आपका, हमने कहा, बोले आधा जितना आपने कमाया ना उसका आधा आपका हिस्सा है ना, बोले हाँ, बोले पूरा जितना है पूरा की पूरा मत ले जा लेना, आपका जितना बनता है उसका भी आधा ही ले जाओगे। हमने कहा अच्छा, और बाकी? बोले बाकी बचा रहने दो। अच्छा, बोले हाँ, बोले पता नहीं कंपनी खोले कल को कोई प्रॉब्लम होगी तो। और फिर बोले अगले साल भी आधा ही ले जाना, आधा बचा रहने देना। और फिर थर्ड ईयर में जो बचा हुआ था फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, सब के सब ले जाओ, कंपनी बंद करो, चलते बनो। अच्छा ये बात है, ये बात बोला है कि आप 50% से ज़्यादा नहीं ले जा सकते फर्स्ट थ्री ईयर, और जो एक्यूमुलेटेड बैलेंस बचेगा वो लास्ट में ले जा लेना। इट मीन्स यहाँ प्रोहिबिशन है। तो दूसरा क्या बोल सकते, दूसरा क्या बोल सकते, कमाओ पहले साल जितना कमा रहे जितना आपका बनता ले जाइए, बात खत्म। इट मीन्स एजम्पशन नंबर 2 में क्या लिखा होगा, the government of South American country is considering removing exchange control.
ठीक, आप जितना चाहो उतना ले जा सकते हो, जब चाहो तब। ठीक है, चलेगा, ठीक है सर, चलते हैं। क्या करना है सोचो, क्या करेंगे यार, स्टार्ट कैसे करें, क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है, स्टार्ट कैसे करें। पहले तो पैसा लग रहा है पाउंड में, पाउंड फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, इसमें तो कुछ, पर जो आ रहा है वो डॉलर में, ये डॉलर। तो सर पहला एक काम करते हैं, ये पूरा की पूरा तो हमारा नहीं है, यस, तो सर हमारा तो फिफ्टी परसेंट है एग्जैक्टली, तो सर पहले इसका फिफ्टी परसेंट कर लेते हैं जी। और फिर जिस सर जो फिफ्टी परसेंट है हम पूरा फिफ्टी परसेंट तो ले नहीं जा सकते, तो उसका फिफ्टी परसेंट हम लेकर आ जाते हैं, ठीक है। और सर फिर उसको, उसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं, जो हमको ला रहा है, जब हम लाएंगे तभी तो कन्वर्ट करेंगे जी, उसको कन्वर्ट कर लेते हैं पाउंड में एग्जैक्टली। और सर फिर अठारह परसेंट से डिस्काउंटिंग कर लेते हैं, हो गया सर, हो गया, बिल्कुल सही, यू आर राइट। चलो तो पहले साल कितना कमाया, साउथ अमेरिकन डॉलर इतना, पर इसका हमारा हिस्सा कितना बनता है ओजे लिमिटेड का फिफ्टी परसेंट, मतलब ये। दूसरे साल सिक्सटी फाइव लाख, इसका फिफ्टी परसेंट ये बना, और तीसरे साल इतना, इसका फिफ्टी परसेंट पहले मैंने निकाल कर रख दिया, ठीक है। तो ये फिफ्टी परसेंट ये मेरा हिस्सा है, पर ये जितना है ये पूरा की पूरा मैं नहीं ले जा सकता क्योंकि गवर्नमेंट मना करती, तो इसका भी मुझे फिफ्टी परसेंट निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैंने अपना हिस्सा निकाला और जितना मैं लेकर आ सकता था इंटू फिर फिफ्टी परसेंट किया, तो मैं इतना ही ला सकता हूँ। और जब मैं लेकर आ रहा हूँ तो डॉलर का करूँगा क्या, मुझे तो पाउंड चाहिए, क्योंकि रेट किसका दिया है पाउंड का, करेंसी कौन सी डॉलर, तो मुझे डिवाइड करना पड़ेगा। बच्चे तो हद कर देते हैं कि पह-, फॉरेक्स से पहले आप इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट कर लेते हैं। बच्चे कैसे कर लेते हो भाई, मतलब डिवाइड मल्टीप्लाई पता होगा, आईआरपी पीपीपी पता होगा, तभी तो ये चैप्टर होगा, ठीक है सर। दूसरे साल कितना कमाया, पैंसठ लाख, इसका फिफ्टी परसेंट किया तो बत्तीस लाख पचास हजार, उसका भी फिफ्टी परसेंट किया तो ये आ गया, और डिवाइड किससे होगा, पंद्रह से। तो पहले साल ये आएगा हमारे पास, दूसरे साल इतना पाउंड आ जाएगा। थर्ड ईयर में पहले फिफ्टी परसेंट, सर थर्ड ईयर में तो सब लाना है, बेटे सब लाना, पहले जितना था उसका फिफ्टी परसेंट कर लेते, ये हमारी कमाई। सर इसका भी फिफ्टी परसेंट करेंगे, नहीं ये तो पूरा ही ला सकते, और पिछला वाला बचा हुआ भी एक्यूमुलेटेड कर देते हैं। क्या पिछला ये बचा था, यस, क्या पिछला ये बचा था, इन सबको मैंने ऐड कर दिया और डिवाइड किससे किया, ट्वेंटी वन से, तो थर्ड ईयर में मुझे इतना मिलेगा। बस फिर तो खत्म हो गया। फर्स्ट ईयर में इतना मिलेगा, सेकंड ईयर में इतना मिलेगा, थर्ड ईयर में इतना मिलेगा, माइनस लगा कितना, चार लाख पचास हजार। तो क्या एनपीवी नेगेटिव है? यस। प्रोजेक्ट को क्या accept, should not be accepted.
ठीक, कोई दिक्कत की बात नहीं सर, कोई दिक्कत की बात नहीं, आगे चलेंगे। दूसरा एजम्पशन क्या था? दूसरा एजम्पशन था कि कमाओ और लाओ, मतलब पह-, पहले साल कितना ला लोगे इतना, दूसरे साल इतना, तीसरे साल इतना, कमाइए और लाइए, बस। ये दूसरा एजम्पशन। पहले साल ये कमाया और ये हमारा हिस्सा और हमने ये लेकर आ गए। अच्छा कहाँ भाई, कहाँ हिस्सा निकालिए, ओ सॉरी, ये हमारा हिस्सा था, उसको हमने कन्वर्ट किया किसमें, पाउंड्स में। ये हमारा हिस्सा था, कमाया कितना, ये कमाया था, उसका 50% हमारा शेयर बनता था, उसको हमने कन्वर्ट किसमें किया, पाउंड में, और उसको डिस्काउंटिंग। सर यहाँ टेबल बनाया हुआ सर, और यहाँ क्या आपने नॉर्मल क्वेश्चन बना दिया, सॉरी बेटे, जहाँ आपको ऐसा लगता है टेबल बना लेना चाहिए यहाँ टेबल बना लिया। यहाँ क्यों सर, यहाँ क्यों टेबल बनाया था, टाइम बहुत रहा होगा उस समय तो मैंने टेबल बना लिया। आप नॉर्मल भी क्वेश्चन कर सकते हो। तो ये आ गए, और ये तो NPV positive project should be accepted, ठीक। तो अलग-अलग एजम्पशन से क्वेश्चन बनवाना था, बनवा लिया और मैंने करके बता दिया। आगे चले, हाँ जी सर आगे चलते हैं। वैसे ठीक ठाक क्वेश्चन था, यस। ये एक और क्वेश्चन है और बड़ा फेमस क्वेश्चन है, एक्चुअली बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके सर, क्या है आखिर? X Y Z limited, a company based in India, Indian company, manufactures very high quality modern furniture, modern furniture and sells to small number of retail outlet in India. ठीक है भैया, फर्नीचर का काम कर रही है, ठीक है। अच्छा भाई सब बेचते कहाँ, इंडिया में तो बेचते ही है, साथ में नेपाल में भी बेचा देता, अच्छी बात है। मतलब कंपटीशन फेस कर रहे हैं। Recent study marketability of product have clearly indicate that customer is now more interested in variety and choice rather than exclusive. चलो ठीक है। Since the cost of quality wood in India is very high, wood चाहिए वुड, तो आप इंपोर्ट करना चाहते हो बल्क में, बल्क में कहाँ से, नेपाल, नेपाल से, नेपाली, नेपालीज कस्टमर से, आप सप्लायर से आप खरीदना चाहते हो। इट मीन्स यहाँ पैसा कहाँ लगा रहे हो, और सुनो एक साथ लगा रहे हो, हर साल नहीं खरीद रहे हो, एक साथ बल्क में वुड खरीद रहे हो। कहाँ से खरीद रहे हो, नेपाल से खरीद रहे हो, मतलब नेपाली रुपया, वहाँ की जो भी करेंसी चल रही है, एक साथ खरीदोगे और जो वुड आएगा उससे मैन्युफैक्चरिंग करेंगे फर्नीचर और बेचेंगे। और बेचेंगे कहाँ, इंडिया में तो बेचेंगे ही बेचेंगे, साथ में हम नेपाल में भी तो बेचेंगे, तो वहाँ से भी तो आएगा। इट मीन्स सर एक टाइप से देखा जाए तो नेपाल में प्रोजेक्ट लगा रहे हो, एक टाइप से ऐसा सोच सकते हो, हालाँकि प्रोजेक्ट नहीं लग रहा है यहाँ, ठीक है ना सर। चलते आगे, आपको दे दिया estimated net Indian rupees and Nepalese currency cash flow.
भाई नेपाल से माल आ रहा है आज, पर नेपाल वालों को भी तो बेचोगे first year, second year, third year, और इंडिया वालों को तो बेचेंगे मिलियंस में ये आ रहा। पर ये सुनो बेटे, ये नेपाली रुपया में, नेपाली करेंसी में है और ये इंडियन करेंसी में, बस इस बात का ध्यान रखना। Following information is relevant. X Y Z evaluate all investment by using a discounting rate कितना लेना है? 9%। एक दिक्कत है बस, अभी तक क्वेश्चन में, जैसे पिछले क्वेश्चन में बोला था ना, इस क्वेश्चन में ये नहीं बताया कि साहब इसको किस रेट पे कन्वर्ट करोगे, इसको किस रेट से कन्वर्ट करोगे, इसको किस रेट से कन्वर्ट करोगे। डिस्काउंटिंग रेट 9% बता दिया। All Nepalese customer are invoiced in Nepalese currency, ठीक है भाई, करेंसी हो तो गया, बता तो दिया। हाँ सर, यहाँ कहाँ लिखा है नेपालीज करेंसी, लो यहाँ लिख दिया ना, ठीक है। Nepalese currency cash flow are converted to Indian rupees at forward rate, forward rate पे कन्वर्ट करोगे तो भाई आईआरपी यूज करना पड़ेगा फिर तो, नहीं इन्फ्लेशन रेट यूज करेंगे। Discounting rate at the Indian rate, और डिस्काउंटिंग कहाँ, इंडियन रेट पे, मतलब 9% पे हम कन्वर्ट करेंगे। Inflation rate in Nepal and India are expected to 9% and 8% per annum respectively. किस काम आएगा? एस्टिमेटेड स्पॉट रेट निकालने के काम आएगा। हालाँकि यहाँ यूज किया जा रहा है फॉरवर्ड रेट, तो वो निकालने। द करंट एक्सचेंज रेट दिया है, ठीक है। एक्सचेंज रेट क्यों लगेगा? क्योंकि हमें निकालना है estimated spot. Assume that you are the financial manager, finance manager of XYZ Limited, calculate the NPV, वो भी निकालेंगे। मॉडिफाइड आईआरआर मांग लिया भाई, मॉडिफाइड आईआरआर कहाँ पढ़ा था? सीए इंटर में, सर भूल गए। बॉन्ड यील्ड रियलाइज्ड वाईटीएम पढ़ा था सर, वो भी भूल गए, कोई बात नहीं, मैं यहाँ करवा देता हूँ। Of the proposal you may assume value, अच्छा कुछ इंफॉर्मेशन और दे रखा, कुछ वैल्यूज दे रखा। First year present value, future value, present value, future, present value, future value. अच्छा सर ये क्या है, समझाऊँगा ये क्या है। सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा? सबसे पहला काम, क्या हमें एक्सचेंज रेट पता है? नहीं। तो क्या हमें एक्सचेंज रेट निकालना पड़ेगा? यस। और एक्सचेंज रेट के लिए फॉर्मूला क्या, इन्फ्लेशन दिया तो फॉर्मूला क्या बना, सॉरी फॉर्मूला बना हमारा spot rate is equal, sorry forward rate is equal to spot rate into 1 plus inflation divided by 1 plus inflation. Rate किसका दिया है sir? Rate rupees one is equal to, यहाँ अगर आप निकालोगे नेपाली करेंसी कितना 1.6, तो ऊपर भी इन्फ्लेशन रेट किसका आएगा, नेपाल का आएगा। नेपाल का मतलब कहाँ है भाई, नेपाल का इन्फ्लेशन रेट 9% इन्फ्लेशन रेट लेना पड़ेगा।
तो पहला काम क्या होगा, अगर इस क्वेश्चन की बात करो तो इस क्वेश्चन में मुझे क्या काम करना है, देखो एनपीवी के लिए कुछ है नहीं है स्पेशल। ये जो लग रहा है किसमें नहीं लग रहा है, ये नेपाली करेंसी ऊपर वाली सर, ये माइनस ट्वेंटी फाइव भी नेपाली करेंसी है क्या? हाँ, क्योंकि उसने यहाँ estimated net Indian rupees and Nepali currency cash flow, ये तो नेपाली करेंसी हो गई, ये रुपीस करके साफ साफ लिखा है, और ये तो लिखा है ना सर, क्या दिमाग होता है एग्जाम में भाई, नेपाली करेंसी करके लिखा है, क्यों बेकार में दिमाग, ये सब नेपाली करेंसी में। तो सर जी हमें सबसे पहले कैश आउटफ्लो निकाल लेते हैं नेपाली करेंसी में, डिवाइड करके आ जाएगा ऑटोमेटिक, डिवाइड मल्टीप्लाई करके। सर दूसरा, नेपाली करेंसी को एक्सचेंज रेट से कन्वर्ट करके क्या निकाल लेंगे, इंडियन रुपीस, दोनों को प्लस करेंगे, डिस्काउंटिंग करेंगे और एनपीवी निकालेंगे, बस कुछ है नहीं है सर। चलो तो पहला काम क्या होगा, एक्सचेंज रेट। हाँ जी, Nepali currency one point one point zero nine one, तो ये आ गया है one point six one four eight. ये कब का आया, फर्स्ट ईयर का। अब मुझे कब का निकालना, सेकंड ईयर का। सर सेकंड ईयर का ऐसे कैसे निकाल रहे हो आप, अभी तो पिछले क्वेश्चन में आपने ऐसा निकाला था, one point six one four eight into one point zero nine divided by one point zero eight. बेटे आंसर तो उतना ही आएगा ना यार। अच्छा सर, तो फिर ये आप ऐसे जो पिछला क्वेश्चन में किया वैसे क्यों नहीं किया, क्योंकि ये जो स्क्वायर करोगे इसके इंफॉर्मेशन मुझे दिया हुआ है क्वेश्चन में, इसलिए मैं यूज कर रहा हूँ। सर कहाँ दिया है बेटे, ये दिया है वन पॉइंट वन एट। ये कैसे आया first year, future value one point zero nine into one point zero nine. अच्छा सर ये फ्यूचर वैल्यू, इसकी इंफॉर्मेशन दिया था इसलिए मैंने यूज कर लिया। ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये हो गया। ऐसे कब का निकाल लिया मैंने, थर्ड ईयर का निकाल लिया, ये आप निकाल लोगे इजीली। तो ये कब का एक्सचेंज रेट है, ये फर्स्ट ईयर का है, ये सेकंड ईयर का है, ये थर्ड ईयर का है। क्या आप तैयार हो? यस। सोच के बताओ पहला साल कितना आ रहा है नेपाली करेंसी। सर पहले साल आ रहा है टू पॉइंट सिक्स, तो टू पॉइंट सिक्स रेट किसका है, ये रेट है रुपीस का, रुपीस का रेट है, रुपीस का। करेंसी कौन सी है, नेपालीज, तो डिवाइड की मल्टीप्लाई डिवाइड, और डिवाइड करने पे ये आ गया रुपीस, ये आ गया रुपीस, ये आ गया रुपीस। और इंडिया में से हम इतना रुपया तो ऑलरेडी कमा ही रहे हैं, तो दोनों में लगे, ये कहाँ से कमाया, नेपाल से, यहाँ ये कहाँ से कमाया, इंडिया से। सर इंडिया में भी तो पैसा लगाया होगा बेटे, इंडिया में नहीं, पूरा बल्क में पैसा नेपाल में लगा रखा है आपने। इंडियन, इंडिया में कितना पैसा लगा ये दिया ही नहीं है, तो मान के चल रहा हूँ कुछ नहीं लगा। तो बोले इतना पैसा आ जाएगा, कौन कौन सा मिलाकर, इंडिया से जो कमाई हो रही है वो और नेपाल से जो कमाई हो रही है वो, सब मिलाकर इतना रुपया आएगा। बस अब क्या निकालना, अब एनपीवी निकाल लेते हैं। डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से किया, नाइन परसेंट से, तो ये आ गया। जो आउटफ्लो वो नेपाली करेंसी में दिया था उसको present exchange rate spot rate से डिवाइड कर दिया तो ये आ गया, तो ये आ गया नेगेटिव, और नेगेटिव आया है तो क्या रिजेक्ट कर देना चाहिए? यस। ये क्वेश्चन बार बार आता है आपको, स्पेशली ओल्ड सिलेबस में तो कई बार आया है, तो प्लीज सर ये क्वेश्चन करके जाओगे। अगले क्वेश्चन पे चले। यस सर, इसका एक पार्ट बचा हुआ था, सॉरी, और वो बचा था modified IRR. Sir modified IRR क्या है? आईआरआर जो पढ़ा पूरा डिस्कस तो नहीं कर सकता, पर आईआरआर जो है वो बहुत सही है, लेकिन उसमें एक गलत एजम्पशन है कि जो इंटरमीडिएरी कैश फ्लो होते हैं वो इन्वेस्टमेंट, उसका री इन्वेस्टमेंट रेट सेम होता है, जबकि ऐसा नहीं होता। सर कुछ समझ में नहीं आया क्या बोला, गुड, समझने की कोशिश भी मत करो। तो सर अब बोलो क्या करना है। बेटे एक बात बताऊं, पहले साल हम इतना कमा रहा है, कोई शक की बात है क्या? शक की बात नहीं है सर, वाकई इतना कमा रहा है, ये कमा रहा है, पहले साल इतना, दूसरे साल इतना कमा रहा है, तीसरे साल इतना कमा रहा है। ओके, पहले साल हम ये कमाए, दूसरे साल हम ये कमाए और तीसरे साल हम ये कमाए। जो पहले साल कमाए आपने 4.4791, क्या उसको घर में रखोगे कि उसको भी इन्वेस्टमेंट कर दोगे? उसको भी इन्वेस्टमेंट कर दोगे कितने परसेंट पे? 9% पे। हालांकि री इन्वेस्टमेंट रेट कुछ और दिया रहता तो मैं उस पर भी इन्वेस्ट, कितने साल के लिए? यहां से यहाँ एक साल, दो साल, तो ये बताओ कि कितना हो जाएगा तीन साल बाद? तीन साल बाद इतना हो जाएगा। सर सॉरी मैं गलती से बोला, तीसरे साल ये कमाए, तीसरे साल कुछ और ही कमाए होंगे, ठीक है। और जो दूसरे साल कमाए उसको 9% पे इन्वेस्ट किया तो इतना हो जाएगा, और तीसरे साल इतना कमाए, ये सब बैंक में जमा किया। जो पहले साल कमाए उसको भी मैंने बैंक में जमा किया, जो दूसरे साल कमाए उसको भी बैंक में जमा किया, तो विद इंटरेस्ट मुझे बैंक से तो इतना मिलेगा मिलेगा, और इतना तो मैं कमा ही रहा हूं, तो टोटल तीन साल बाद मेरा इतना पैसा जमा हो जाएगा। जबकि लगा कितना रहा हूं 15.625। तो सिंपल सा क्वेश्चन, आज लगा रहा हूं 15 मिलियन 15.625, और तीन साल बाद मिलेगा इतना 19.5337। तो बताओ यार ऑन एन एवरेज मैंने हर साल कितना कमाया? तो ठीक है इतना कमा रहे हो, याद है ऐसा कुछ करते थे, कितने पे पावर थ्री ले लिया तो इतना आना चाहिए। तो बस इसको सॉल्व कर लिया, और सॉल्व कर लिया तो कितना आ रहा 7.7%। This is modified IRR. और सर ये डर्टी पावर कैसे सॉल्व करते हैं? तो डर्टी पावर कैसे सॉल्व कर सकते हैं आप देख लीजिएगा, डर्टी पावर तो आपको आता है सॉल्व करना, ठीक है जी। ये पार्ट छोटा था सर, दो मिनट ब्रेक लेके करें क्या? हाँ थोड़ा मैं भी थक गया हूँ, दो मिनट ब्रेक लेके करते हैं।
चलो जी ये क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, आपकी बुक में मिलेगा क्वेश्चन नंबर फोर, देखते क्या है। लिखा USA based company is planning to set up, USA वाली कंपनी है और सेटअप कहाँ करना चाहते हैं, इंडिया में। ये लो भाई, ये उल्टा है, है ना। <clears throat> अभी तक क्या होता था, इंडिया का रह के आप बाहर, अब यूएसए वाली कंपनी इंडिया में सेटअप करना चाहती है। सर कंपनी कहाँ की है, यूएस, और कहाँ प्रोजेक्ट लगाना चाहती है, इंडिया में। ओके, यूएस वाली कंपनी इंडिया में प्रोजेक्ट लगाना चाहती है। Software develop at the Indian unit will be bought back. Sir India में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के क्या एक्सपर्ट लोग हैं? हाँ एक्सपर्ट लोग हैं, तो एक्सपर्ट लोग हैं तो मेरी बात समझने की कोशिश करना, हो सकता है एक्सपर्ट लोग हो तो इंडियन यूनिट्स डेवलप करना चाहती है, कहाँ, इंडिया में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करके उसको वापस ले जा लेगी by the US parent at a transfer price of dollar ten million. बड़ी अजीब सी बात है। होता क्या है, यूएस की कंपनी कहाँ प्रोजेक्ट लगा रही, कहाँ सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम करवा रही, इंडिया में, बहुत अच्छी बात है, और यहाँ से काम करवा के वापस ले जा लेगी, तो क्या वो खरीद रही है? नहीं। और क्या इंडियन गवर्नमेंट बेवकूफ़ दिख रही है? मतलब यार ऐसा तो कोई भी कर लेगा, आइए इंडियन, इंडिया में लेबर सस्ते, काम करवाइए और निकल जाइए। बोले ऐसा नहीं होगा सर, गवर्नमेंट कहेगी कि नो डाउट आप ले जाइए यहाँ से, लेकिन कुछ ना कुछ हम सेलिंग प्राइस तो फिक्स करेंगे। जिसको ट्रांसफर प्राइसिंग पढ़ा होगा आपने, कहाँ पढ़ा था सर, डीटी में, ऐसे ही कुछ है कि भाई कोई भी आर्म्स लेंथ प्राइस, हाँ सर याद आ रहा है, तो वो वाला एक प्राइस सेट कर लेते हैं कि अगर दूसरी कंपनी होती और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंडिया वाली कंपनी से करवाती और वापस इंडिया वाले उसको बेचते तो कितने का बेचते, उतने ही प्राइस पर यूएस पेरेंट कंपनी को वापस ले जाना पड़ेगा और यहाँ ट्रांसफर प्राइस फिक्स की गई डॉलर टेन मिलियंस, ताकि गवर्नमेंट को टैक्स तो मिले। Yes, the unit will remain in existence in India for one year, एक साल तक रहेगा। The software is expected to get develop within this time frame. The US based company will be subject to corporate tax thirty percent. तीस परसेंट का टैक्स लगेगा भाई इंडिया में यूएस कंपनी, चलो ना करो आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करवाइए, ले जाइए, तीस परसेंट टैक्स लगेगा आपको, ठीक है। और withholding tax ten percent, sir ये क्या होता है विथ होल्डिंग टैक्स?
सर जी ऐसा है कि आप कमाओ, कमाओ पे, कमाई पे टैक्स तो देना ही पड़ेगा, सुनो, लेकिन कमाने के बाद जो डॉलर्स यहाँ से ले जाओगे ना, रिपेट्रिएट करोगे, यहाँ से ले जाओगे साहब, जो डॉलर ले जाओगे उस पर भी आपको दस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अच्छा, गवर्नमेंट कमाई ही कमाई करना चाहती है, कमाने पे भी टैक्स है और डॉलर्स ले जाने पर भी टैक्स है। कमा के यहीं छोड़ देते हो, यहीं की कंपनी को डिविडेंड बांट दीजिए, खुशी की बात है, लेकिन अगर ले गए ना वो यहाँ से वापस तो टैक्स लगेगा आपको, ठीक है। And will not eligible for tax credit in the US. चलो ठीक है, यूएस में जो टैक्स होगा, मेरी बात से डबल टैक्सेशन हो गया तो डबल पता नहीं क्या क्या टैक्स है। यूएस वाली कंपनी को एक तो प्रॉफिट पर टैक्स लगेगा क्योंकि ट्रांसफर प्राइस सेलिंग प्राइस हम दस मिलियन मानेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ले जाएँगे तो टैक्स लगेगा, ओके। अब वहाँ उनकी कमाई हो गई, अब उसको वो आगे बेचेगी तो गवर्नमेंट, वहाँ की गवर्नमेंट भी उनसे टैक्स लेगी, जैसे डबल टैक्सेशन है, ठीक है। The software develop sold in the US market, बोल दिया यूएस मार्केट में हम बारह मिलियन का बेचेंगे। अदर एस्टिमेटेड ये दे रखा, rent for fully furnished unit with necessary hardware India पंद्रह लाख रुपया रेंट लग जाएगा। मैन पावर अस्सी सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल लगेंगे जो कि दस घंटे काम करेंगे एक दिन में और एक घंटे का चार सौ रुपये लिया जाएगा पर man hour each day. Administration and other cost है बारह lakh. Advise the US company on financial viability of the project the rupees dollar, ठीक है, सीधी सीधी बात है, हमें ये देखना प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस। बहुत साल का प्रोजेक्ट नहीं है तो एनपीवी की जरूरत पड़ेगी नहीं और डिस्काउंटिंग रेट दिया भी नहीं। अभी क्या करना है, अभी सुनो क्या करना है। अगर मैं होता यूएस कंपनी तो मैं देखता भैया मेरा प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं, जो सॉफ्टवेयर बना के मैं इंडिया से लाऊँगा और बेचूँगा तो कितने का बिकेगा, डॉलर ट्वेल्व मिलियंस बेचेगा। यस, ये कहाँ की बात कर रहा हूं मैं, इंडिया में कितने का सेलिंग प्राइस, उससे मुझे क्या मतलब, मैं कितने का बेच रहा हूं, बारह मिलियन डॉलर का यूएस में, और मुझे कॉस्ट कितना पड़ा, कितना डॉलर, ये मुझे निकालना पड़ेगा। तो सर दिख तो रहा है कॉस्ट कितना पड़ा, सर ये रेंट पंद्रह लाख रुपए और सर मैन पावर का ये खर्चा और सर एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा। बेटे इसके अलावा भी तो दो चीजें और है, एक तो टैक्स भी देना पड़ेगा और एक विथ होल्डिंग टैक्स भी देना पड़ेगा। बस इन एक्सपेंसेस को जोड़ दूँगा और अड़तालीस से डिवाइड कर दूँगा तो कॉस्ट आ जाएगा। तो कॉस्ट मुझे सबसे पहले निकालना पड़ेगा कि उस यूएस सॉफ्टवेयर कंपनी को इंडिया में कितना कॉस्ट पड़ा। कॉस्ट दिया हुआ है रुपीस में, एक दो तीन डिवाइडेड बाय 48 कर लेता, पर दो चीजें और भी तो है, टैक्स भी तो मेरा खर्चा और विथ होल्डिंग टैक्स भी तो खर्चा है, तो वो दो चीजों की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले मुझे इंडियन गवर्नमेंट को कितना टैक्स देना ये भी निकालूँगा, और वहाँ के लिए मैं सेलिंग प्राइस कितना एज्यूम करूँगा, दस मिलियन। चलो देखते हैं क्या काम होगा।
तो बोले दस मिलियन इंडियन इंडियन गवर्नमेंट कह रही है कि वो जो सॉफ्टवेयर है हम ये मानेंगे कि हमने डॉलर दस मिलियन का सेल्स किया, आपका सेलिंग प्राइस। हमने कहा दस मिलियन इंटू फोर्टी एट इतने का सेल्स। बोले हाँ। इंडियन गवर्नमेंट कह रही अब हम आपसे टैक्स वसूल करेंगे। हमने कहा कर लो। बोले इतने रुपए का आपका हो गया सर जी क्या सेल्स। बोले हमने कहा खर्च भी तो आया ना भाई। तो बोले खर्च बताओ ना क्या क्या है। मैंने कहा रेंट है, लेबर का खर्चा है और एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट है। लेबर का खर्चा ये कर लोगे ना यार, ये कॉस्टिंग में खूब किया होगा, मुझे क्या यहाँ करवाना जरूरी है सर? रिवीजन का मतलब है सब करवाना। ओके देखते हैं। अस्सी सॉफ्टवेयर है, बच्चे वाला काम, दस घंटे काम करेंगे, अस्सी इंटू दस इंटू चार सौ इंटू तीन सौ पैंसठ, खत्म ना यार। वाह सर क्या समझाया, गुड। ये हो गया। एडमिशन का कॉस्ट कितना है, ये हो गया। तो टोटल सेल्स में से एस इतना कॉस्ट खत्म, तो ये आ गया प्रॉफिट। और प्रॉफिट पे ये थर्टी परसेंट टैक्स ले लेंगे। मैंने कहा ले लो भाई, ये मेरा एक टैक्स हो गया जो मुझे इंडियन गवर्नमेंट को देना पड़ा। मैंने कहा इतना रुपया है, क्या इतना रुपया मैं ले जा सकता हूँ? बोले नहीं, इसमें भी आपको विथ होल्डिंग टैक्स देना पड़ेगा। मैंने कहा काट लो। बोले विथ होल्डिंग टैक्स हो गया इतना। मैंने कहा इसका मतलब अब मेरा total cost in Indian rupees कितना पड़ा, ये तो पड़ा ही पड़ा, ये तो सबके सब ऐड कर लेना मुझे, साथ में टैक्स और विथ होल्डिंग टोटल कॉस्ट इतना पड़ा, और उसको डॉलर में कन्वर्ट कर दिया तो टोटल कॉस्ट इन डॉलर इतना पड़ा 5.2681 मिलियन। और जबकि मैं सेल्स कितने का कर रहा हूँ, अगर देखा जाए 12 मिलियन में से टोटल कॉस्ट माइनस करूंगा तो मेरा प्रॉफिट आ जाएगा। ये आ गया मेरा प्रॉफिट। और प्रॉफिट क्या पॉजिटिव है? यस। तो क्या एक्सेप्ट करेंगे? यस। सर सुनो ना, एनपीवी निकालो ना, डिस्काउंटिंग कीजिए। आप क्या कर रहे हो बेटे, डिस्काउंटिंग के लिए रेट नहीं दिया ना, कोई दो चार दस साल का प्रोजेक्ट नहीं, एक साल का है, तो खत्म, यही खत्म हो जाएगा। क्या प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? यस। अच्छा क्वेश्चन था, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यस सर, चलो जी ये वाला क्वेश्चन। और सर ये वाला क्वेश्चन तो प्रोजेक्ट फाइनेंस वाला नहीं लग रहा बेटे, ये भी एक प्रकार से बाहर पैसा नहीं लगा रहा है, आपकी बार मैं बाहर से पैसों का अरेंजमेंट कर रहा हूं। अच्छा ये बात है, यस सर, बाहर से पैसों का इंडिया में मजा नहीं आ रहा तो चलो बाहर से अरेंजमेंट कर सकते हैं। मजा नहीं आ रहा मतलब भैया कुछ भी हो सकता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है, कुछ भी कॉस्ट ज़्यादा पड़ा होगा, तो बाहर से पैसों का अरेंजमेंट करने का एक तरीका है कि शेयर्स इश्यू कर दिए जाएं।
सर कुछ भी बात है, यूएस वाला कोई पर्सन होगा मिस्टर एक्स, वो शेयर खरीद लेगा इंडियन कंपनी के, बेचेगा किधर? हाँ, तो शेयर्स नहीं, ऐसी चीज इश्यू किया जाए जो शेयर्स जैसी ही हो लेकिन वो यूएस में डॉलर, डॉलर में। अच्छा सर, मतलब जो पेपर इश्यू होगा वो डॉलर्स में, हाँ, ताकि उसको बेच दिया जाए, रुपीस में है तो बड़ा दिक्कत की बात होगा। उसको बोलेंगे हम GDR, global depository receipt. Sir detail में समझाइए, टाइम नहीं। ओके सर ठीक है, समझ गए हम। तो चलो सर, तो यहाँ क्या है, यहाँ लिखा Odisha limited has propose to expand its operation for it which it required fund dollar fifteen millions की जरूरत है, net of issue expenses which is amount to two percent of the issue size. कितने रुपए की जरूरत है, रुपए नहीं डॉलर, डॉलर फिफ्टीन मिलियंस नेट मिलना चाहिए। इश्यू प्राइस, तो इश्यू प्राइस क्या है, इश्यू प्राइस जो भी हो सर, उसका दो परसेंट काटने के बाद आपको डॉलर फिफ्टीन मिलियंस नेट मिलना चाहिए। इट मीन्स जो मुझे जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा वो पंद्रह मिलियन से ज़्यादा का करना पड़ेगा। ठीक है। It propose to raise the fund through a GDR. It considers the following factors in pricing. Expected domestic market price of share कितना है, तीन सौ। एक शेयर साहब है तीन सौ रुपए का, और एक जीडीआर में कितने शेयर है, तीन, तो जीडीआर सर उस हिसाब से नौ सौ रुपए का हो गया। हाँ यही तो बात है। लेकिन सुनो, शेयर्स दस परसेंट डिस्काउंट पे है, तो सर तीन सौ माइनस दस परसेंट, इसका मतलब दो सौ सत्तर रुपए का शेयर इश्यू होगा एग्जैक्टली। और सर दो सौ सत्तर इंटू तीन, दो सौ सत्तर इंटू तीन कितना होता है सर, उस हिसाब से आठ सौ दस रुपए का जीडीआर इश्यू, यस। और प्राइस कितना है साठ, तो सर डिवाइडेड बाय साठ मार दो, फिर तो डॉलर्स में होगा ना, तो आठ सौ दस डिवाइडेड बाय साठ, उस हिसाब से डॉलर थर्टीन पॉइंट फाइव का एक GDR, yes. You are required to compute the number of GDRs to be issued and cost of GDR. Cost of GDR आप कॉस्ट ऑफ इक्विटी जैसे निकालते थे ना, वैसे कॉस्ट ऑफ जीडीआर निकालना है। अगर 20% dividend is expected to be paid with a growth rate कितना है 20%, ठीक है। सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, number of GDRs to be issued. तो ठीक है, इधर से उधर मत देखना, इधर number of GDRs to be issued. कितना फंड चाहिए सर? सर डॉलर फिफ्टीन मिलियंस चाहिए।
इश्यू प्राइस का दो परसेंट लगेगा तो इश्यू प्राइस फिफ्टीन मिलियंस का दो परसेंट नहीं बच्चे, यहाँ गलती कर सकते हैं, ध्यान से सुनोगे। पंद्रह मिलियन को दो परसेंट काट मत देना, कुछ बच्चे कहते अच्छा पंद्रह माइनस दो परसेंट तो सर नेट कितना मिलेगा, कुछ भी मत कर देना, पंद्रह तो हमको चाहिए ही, खर्च काट लो। अच्छा सर तो मान के चलो इश्यू प्राइस कितना है, इश्यू प्राइस है एक्स, तो पंद्रह मिलियन चाहिए, यह इश्यू प्राइस, उसमें से खर्चे काट भी लोगे तो भी मुझे पंद्रह मिलियन तो चाहिए ही चाहिए। तो उस हिसाब से मुझे कितना चाहिए, मुझे चाहिए fifteen point three zero six million fund का अरेंजमेंट होगा। This is issue price. इतने रुपए का जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा मुझे, तो ये चाहिए ये। और डिवाइड किससे करूंगा, एक जीडीआर कितने का है, एक जीडीआर है थर्टीन पॉइंट फाइव का, तो मुझे इतने जीडीआर से इश्यू करना पड़ेगा। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, पहले पॉइंट में कोई दिक्कत वैसी भी नहीं होनी थी। दूसरा क्या है सर, दूसरा है कॉस्ट ऑफ जीडीआर। तो याद करो के ई निकालते थे तो क्या लिखते थे, D one divided by P zero plus G. चाहे एक शेयर का निकालो चाहे तीन शेयर का, क्या फर्क पड़ा है, एक शेयर की बात करो, डिविडेंड कितना रुपए, ट्वेंटी परसेंट। किसका ट्वेंटी परसेंट करोगे सर, किसका ट्वेंटी परसेंट करोगे मतलब यार, मतलब सर हम लोग ना तीन सौ रुपये का ट्वेंटी परसेंट करेंगे। बट ऐसा होता है, डिविडेंड रेट दिया, dividend twenty percent, dividend yield होता तो मार्केट प्राइस, डिविडेंड रेट दिया तो फेस वैल्यू। तो सर फेस वैल्यू कहाँ दिया है, अगर फेस वैल्यू नहीं दिया है शेयर्स में तो हमेशा एज्यूम करो दस रुपए, और अगर बॉन्ड्स में या डिबेंचर्स में फेस वैल्यू नहीं दिया तो हमेशा एज्यूम करो सौ रुपये। यहाँ फेस वैल्यू दिया है कि नहीं तो हम एज्यूम कर रहे हैं दस रुपये, तो दस रुपये का ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया सर, दस रुपये का ट्वेंटी परसेंट हो गए दो रुपये, तो डिविडेंड मिल गया, डिविडेंड मिल गया दो रुपये। शेयर कितने में इश्यू हो रहा है, शेयर हो गया तीन सौ माइनस तीस, सर शेयर दो सौ सत्तर में इश्यू हो रहा है, नो डाउट दो सौ सत्तर में इश्यू होता होगा, लेकिन दो सौ सत्तर रुपये थोड़ी ना आ रहा है। मुझे, मैं कंपनी के एंगल से सोच रहा हूँ, मुझे दो रुपया डिविडेंड देना पड़ेगा, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में डिस्कशन हो चुका है, दो रुपये डिविडेंड देना पड़ेगा, पर उस दो रुपये जिस पे मुझे देना, नेट मुझे कितना मिल रहा है, नेट दो सौ सत्तर नहीं मिल रहा है, दो सौ सत्तर में से भी इश्यू प्राइस का दो परसेंट माइनस दो परसेंट कट जाएगा, मुझे मिलेगा दो सौ चौंसठ पॉइंट सिक्स जीरो। ग्रोथ रेट ये है, तो फाइनली कितना आ जाएगा के ई, सर के ई आ जाएगा twenty point seven six percent. ऐसे भी नहीं निकाल सकते, पर पीएम के हिसाब से चलो। पीएम भाई साहब, पीएम में क्या किया उन्होंने कहा नहीं जीडीआर निकालना ना, और एक जीडीआर में कितने शेयर्स होते हैं तीन, तो उस हिसाब से डिविडेंड कितना आएगा छः, बिल्कुल सही। और एक नेट, एक शेयर पे नेट मुझे कितना मिल रहा है दो सौ चौंसठ पॉइंट सिक्स इंटू थ्री, तो नेट मुझे मिलेगा सेवन नाइन्टी थ्री, तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी। ठीक है सर, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आप ऐसे भी कर सकते हैं।
ये क्वेश्चन देख के चले जाना यार प्लीज, ये क्वेश्चन देख कर जाओगे, मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है सर। ठीक है, आपके लगने से थोड़ी ना आईसीएआई क्वेश्चन दे देगा। हाँ बात तो सही है आप लोगों की। अब ये क्वेश्चन सुन लो, पहले सुन लो, करने से पहले मेरी बात अच्छे से। ये क्वेश्चन ओल्ड सिलेबस की स्टडी मटेरियल में, ओल्ड सिलेबस के प्रैक्टिस मैनुअल में कहीं भी नहीं है। टोटल मिलाकर तीन क्वेश्चन नए डाले गए थे न्यू सिलेबस के स्टडी मैट में, तीन क्वेश्चंस, और तीनों ही क्वेश्चंस के वीडियो मेरे यूट्यूब में अपलोड है। पर उन क्वेश्चन को मैं इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं मान रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन इतने बड़े हैं कि करते करते, क्योंकि देखो यार सोलह नंबर का तो क्वेश्चन आने से रहा, हम लोगों को कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, आठ दस। पर प्रॉब्लम क्या है, तीन क्वेश्चन इतने बड़े क्वेश्चन है, उसमें टाइम कंज्यूमिंग ज़्यादा है। सर तो छोड़ दे, मेरे हिसाब से नहीं चलता ना आईसीआई, मैं कैसे बोल दूँ छोड़ दो, जो कर लेते हैं एक बार, उसमें से एक क्वेश्चन मैं करवाऊंगा, हालांकि इसका भी ये भी मुझे नहीं करवाना चाहिए क्योंकि वीडियो अपलोडेड है ऑलरेडी, पर फिर भी रिवीजन करवा रहे सर तो एक आध करवा लेते, तो एक क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ, बाकी मैं लिंक आप देख लीजिए डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है सर। और सर न्यू ओल्ड सिलेबस वाले को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, एक बार वो भी बता दीजिए। इंस्टीट्यूट ना धोखा देता है। अच्छा सर क्या करता है, ओल्ड सिलेबस के पीएम से न्यू सिलेबस के पेपर को बना लेता है, समझ रहे हो। भगवान ना करे आपके साथ ऐसा हो कि न्यू सिलेबस का कोई क्वेश्चन है तो आपको भी ये चैप्टर आपको डाल दें, ओहो कर लो भाई, क्या फर्क पड़ता। ठीक है सर, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। यस, बस ख़त्म, ये चैप्टर ही खत्म। सर अगर हम छोड़ना चाहे तो आ, आ, यहाँ से अभी जा सकते हैं कि यस, आप चाहो तो लेक्चर यहाँ बंद कर सकते हो, जिनको ज़्यादा बड़े क्वेश्चन पसंद नहीं आ रहे वो बंद कर सकते हैं आराम से। ठीक है, जिनको करना वो मेरे साथ में आ जाइए। ये क्वेश्चन ऑलरेडी अपलोडेड है यूट्यूब में, स्पीड से काम करेंगे। Perfect Incorporation, a US based pharmaceutical company, has received an offer from Atscure, Atscure Limited, a company engaged in manufacturing drugs to cure dengue, to set up a manufacturing unit in Baddi, HP India in. साहब सीधी सी बात है, मैं खास खास बात बोल रहा हूँ, कोई यूएस की कंपनी है और वो इंडिया में प्रोजेक्ट लगाना चाहती है। सर एक, एक क्वेश्चन किया था ना ऐसे ही, हाँ, कोई यूएस की कंपनी इंडिया में प्रोजेक्ट लगाना चाहती है जॉइंट वेंचर में।
परफेक्ट इनकॉर्पोरेशन मतलब यूएस की कंपनियों की will receive 55% share of revenue. बोले इंडिया में जो रेवेन्यू कमाओगे उसका हम 55% ले जाएँगे। और सर बाकी, बाकी कोई इंडियन कंपनी के साथ मिलके काम हो रहा ना यार, कि इंडिया वाले कंपनी आप भी लगाओ और हम यूएस वाले हम भी लगाते हैं, जितना कमाएँगे उसका पचपन, पचपन परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट हम ले जाएँगे, ठीक है। साथ में हमको रॉयल्टी भी मिलेगी, पर रॉयल्टी है डॉलर्स में, जितना बॉटल में मतलब प्रोडक्शन बॉटल्स में होता होगा, जितना बॉटल प्रोड्यूस करेंगे उस पर रॉयल्टी मिलेगी 0.01 पर बॉटल, ठीक है। पर इसके लिए इनिशियल इन्वेस्टमेंट लगेगा rupees two hundred crore for machinery and factory. ये एक समस्या आ गई थी इस क्वेश्चन में कि जो 200 करोड़ रुपया लग रहा है सिर्फ यूएस कंपनी लगा रही है या यूएस कंपनी 200 करोड़ रुपए लगा रही है और लगभग उतना ही इंडियन कंपनी लगा रही है, बात समझ में नहीं आ रही है। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि हम कितना लगा रहे हैं सर, हम लगा रहे हैं 200 करोड़ और लगभग इतना ही इंडियन कंपनी भी लगाती होगी। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हम दोनों मिलके लगा रहे हैं, हम 200 करोड़ रुपए लगा रहे हैं, इतना ही इंडियन कंपनी भी लगाती होगी, ठीक है सर। स्क्रैप वैल्यू कितना दिया है, 5 करोड़। मशीनरी को जो डेप्रिसिएशन लगाना है वो लगाना है 20% on the value of net salvage using straight line method. हद हो गई। स्ट्रेट लाइन मेथड में जब भी डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हैं सेल्वेज वैल्यू माइनस वैसे तो नहीं करते हैं, लेकिन इसमें माइनस करेंगे क्योंकि क्वेश्चन में बोला है कि net 20% of on the value net of salvage, ठीक है सर। वर्किंग कैपिटल लगेगा, वर्किंग कैपिटल 50 करोड़ लगेगा, सैलरी रिक्वायर्ड एंड 5 करोड़ ईच ईयर एडिशनल। इनिशियल लगेगा 50, फिर हर साल कितना लगेगा 5 5 5 5। और अच्छ-, सच्चाई ये है कि आप अच्छे से जानते हो कि वर्किंग कैपिटल लास्ट में रिलीज हो जाता, फ्री हो जाता। As per government of sir working capital last में मतलब 5 साल बाद, हाँ बेटे सर वर्किंग कैपिटल तो होता है करंट, करंट एक ही साल में रिलीज हो जाना चाहिए ना यार। बेटे सुनो सुनो सुनो, बचपन में जो डाउट्स क्लियर हो जाने चाहिए थे उन डाउट्स को यहाँ डिस्कशन नहीं करोगे, ठीक है। As per government of India direction, चलो भाई बोलो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या बोलना चाहते हो। It is estimated that price per bottle will सात रुपया पचास पैसे, ठीक है, साढ़े सात रुपये के बीच। प्रोडक्शन कितना होगा, 24 करोड़ बॉटल्स।
अच्छा ठीक है। The price in addition to inflation of respective year shall be increase by, बोले सुनो इन्फ्लेशन महँगा तो होगा, मतलब वो तो अलग से जोड़ोगे ही जोड़ोगे इन्फ्लेशन, उसके अलावा एक रुपया बॉटल हर साल बढ़ाओगे, ठीक है। प्रोडक्शन कॉस्ट कितना है, चालीस परसेंट ऑफ रेवेन्यू, मतलब जितना रेवेन्यू है उस पर कॉस्ट कितना पड़ता है चालीस परसेंट, तो हमारा अगर मिलेगा हमको तो कितना मिलेगा हमको सर सिक्सटी परसेंट फायदा है, सी एफ बी टी बोल सकते हो। इंडिया में टैक्स का रेट कितना है थर्टी परसेंट, यूएस में कितना थर्टी फाइव परसेंट, और डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट भी है इस बार, ठीक है। और हमें टैक्स का क्रेडिट मिल जाएगा, जो हम इंडिया में टैक्स देंगे उसको यूएस में हम क्रेडिट ले लेंगे। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। In both the country tax shall be paid in the following year in which profit have arise. होता भी एक्चुअल में ऐसे ही है कि इस साल मैंने प्रॉफिट कमाया तो इस साल टैक्स नहीं लगता, अगले साल लगता है, और इस साल का टैक्स उसके अगले साल टैक्स लगता है। स्पॉट रेट दिया हुआ, इन्फ्लेशन का रेट इंडिया में है और यूएस में भी, और इन्फ्लेशन का रेट छः परसेंट है, लेकिन पॉइंट फाइव परसेंट से हर साल डिक्रीज भी होगा, मतलब सिक्स, फिर फाइव, फाइव पॉइंट फाइव, फिर फोर पॉइंट फाइव, इस तरह से। As per the policy of GOI, only 50% of share can be remitted in the year in which they are earned and remaining in the following years. 50% अभी ले जाएँगे, 50% अगले साल, फिर 50% जितना कमा रहे हैं, 50% इस साल, 50 एक्यूमुलेटेड नहीं हो रहा है, 50-50 करके ले जा रहा है। डब्ल्यू एस सी सी कितना 13% है, लेकिन रिस्की नेचर का प्रोजेक्ट है तो हमें कितना 15% से डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा। बताइए कि हमें प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, एक बार सोचिए करे कैसे। सर देखो देखो देखो, पहले तो हमको कैश फ्लो निकालना पड़ेगा, हर साल कितना कितना आ रहा है। यस, उसके लिए स्टार्ट कहाँ से होगा, सबसे पहले सेल्स मार देते हैं, कितना बॉटल्स, हम्म, कितना 24 करोड़ बॉटल्स, चौबीस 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 करोड़, और कितने रुपए के हिसाब से एक बॉटल बेचोगे, कहीं दिया है क्या सर, साढ़े सात, फिर साढ़े आठ, फिर साढ़े नौ, और इन्फ्लेशन वगैरह ऐड कर देंगे। गुड, बेच दिया। जो रेवेन्यू आए उसका 55% हमारा, बाकी का छोड़ो, इंडियन कंपनी को कितना मिलेगा, हमें क्या लेना देना, हम देखो अपना देखो, 55% हमारा, ये हो गया हमारा, उसका 55%, उसका 40% तो कॉस्ट लग गया, 40% ना ऑपरेटिंग कॉस्ट, यस, तो बचा हुआ कितना 60% वो हमारा सी एफ बी टी प्रॉफिट, साथ में हमको रॉयल्टी भी मिलेगा, पर रॉयल्टी किस में आएगा, डॉलर्स में, तो एक्शन, हो, हो, एक्शन रेट निकालना पड़ेगा सबसे पहले तो, यस पहले एक्शन रेट निकलेगा, ठीक है, और फिर सर हम उस तरह से कैश फ्लो निकाल लेंगे। हाँ ये क्वेश्चन मैंने करवाया हूँ, चाहो तो डिस्क्रिप्शन भी देख लेना डिटेल्स में, आधा घंटा इसी में नहीं लगा सकता मैं।
चलो देखते हैं। सबसे पहले बात कर रहा हूं मैं एक्सचेंज रेट। अभी का रेट कितना चल रहा है सर? अभी का रेट, अभी का रेट, अभी का रेट, अभी का रेट फिफ्टी सेवन, एक डॉलर फिफ्टी सेवन। ऊपर कहाँ का रेट आएगा? क्योंकि रुपीज है, ऊपर आएगा इन्फ्लेशन रेट इंडिया का सिक्स परसेंट, तो फाइव पॉइंट फाइव परसेंट से स्टार्ट होगा, six, five point five, one point zero five, हर बार point five, point five percent कम होगा। मैं किसके हिसाब से कर रहा हूँ? Purchasing power parity theorem use कर लिया और ये आ गया मेरा exchange rate. Sir six year का क्यों निकाला? पांच साल का प्रोजेक्ट है, पांच साल का निकालना चाहिए। बेटे पांचवें साल में जो टैक्स प्रॉफिट कमाऊंगा उसका जो टैक्स है वो तो छठवें साल में पेड होगा ना। अच्छा सर, इसलिए मैंने छह साल का निकाल लिया। ठीक है सर, तो एक्सचेंज रेट हो गया। अब इसके बाद काम क्या करना पड़ेगा? इसके बाद टोटल कितने साल का प्रोजेक्ट है? पांच, छठवां साल सिर्फ टैक्स की वजह से किया। आगे क्या करना, सबसे पहले सेलिंग प्राइस सात रुपये पचास पैसे, एक एक रुपये से बढ़ेगा बोल रहा था पांच साल तक, ठीक है। और सेलिंग प्राइस जो है उसमें इन्फ्लेशन भी जोड़ दीजिए। इन्फ्लेशन का भाई, इन्फ्लेशन मतलब सर ये रियल कैश फ्लो है, हाँ इसमें नॉमिनल में तो कन्वर्ट करना पड़ेगा। ओके सर, ये इन्फ्लेशन भी जोड़ दिया तो सेलिंग प्राइस विथ इन्फ्लेशन ये आ गया। और चौबीस करोड़ बॉटल है तो सेलिंग प्राइस को मैंने चौबीस करोड़ से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आ गया मेरा रेवेन्यू। रेवेन्यू कमाया, किस किस की कमाई है इस रेवेन्यू में? मेरी और इंडियन कंपनी की। मैं अपना काम देखूं तो अपना काम तो टोटल पचपन परसेंट मेरा शेयर्स है, तो मैंने point five five into one nine zero point eight zero किया तो ये आ गया मेरा शेयर्स। ये किस में है सर? ये सब रुपीस में है, ठीक। और चालीस परसेंट प्रोडक्शन कॉस्ट है, तो भाई बचा कितना खर्चे काटने, सिक्सटी परसेंट, तो इसका मैंने क्या कर दिया, सिक्सटी परसेंट निकाल लिया, तो ये आ गया मेरा सी एफ बी टी। रॉयल्टी की भी कमाई है dollar zero point zero one पर बॉटल, तो चौबीस करोड़ तो पर ये दिक्कत क्या है, ये किस में निकला है, डॉलर्स में, और इसको मुझे कन्वर्ट किस में करना पड़ेगा, रुपीस में। तो इसको रुपीस में कन्वर्ट करने के लिए एक्सचेंज रेट से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ गया रुपीस में। इट मीन्स इंडिया से मुझे दो टाइप की कमाई हो गई, एक तो ये कमाई तो हो ही रही है, साथ में रॉयल्टी की भी कमाई हो गई, ये कमाई हुई और रॉयल्टी की भी कमाई हुई, तो इन दोनों को मैंने क्या किया, जोड़ लिया, तो मेरा आ गया टोटल सी एफ बी टी कितना आ रहा है। इन दोनों को जोड़ा तो ये आ गया मेरा सी एफ बी टी, और सी एफ बी टी आया तो मुझे क्या माइनस करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन। सर डेप्रिसिएशन में आपका पूरा डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे ना, दो सौ करोड़ रुपए का मेरा लगा है प्रोजेक्ट, उसका भी लगा होगा, उसका वो करे डेप्रिसिएशन, मैं अपना डेप्रिसिएशन माइनस करूंगा, तो मैंने डेप्रिसिएशन माइनस किया, कुछ बच्चों का डाउट्स आ गया था डेप्रिसिएशन में कि डेप्रिसिएशन हम ही पूरा क्यों माइनस कर रहा हूँ। मैंने कब कहा कि 200 करोड़ रुपए ही पूरा लगा है, हो सकता है उसका भी कुछ लगा हो, ये मेरा पैसा लगा है साहब, मैं अपनी बात करूँ। तो ये आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, उसमें से क्या माइनस करोगे टैक्स। एक विशेष बात याद रखना, इस साल का टैक्स अगले साल, तो इसका टैक्स 30% अगले साल पेड हो रहा है, इसका अगले साल, इसका अगले साल, ऐसा पेड हो रहा। तो इसमें से टैक्स माइनस कर, सीधा सीधा C F B T minus tax कर लिया, दिस माइनस दिस, तो ये आ गया सी एफ ए टी। इसके अलावा क्या वर्किंग कैपिटल भी लग रहा है? यस, जो शुरू में लगेगा जीरो पीरियड में वो अलग से, फर्स्ट ईयर में कितना लगा 5, सेकंड ईयर में 5, थर्ड ईयर में 5, चौथे साल में 5, और पांचवें साल में 70 ये रिकवर हो जाएगा 70। सर 70 कैसे रिकवर होगा एक बात बताओगे? 5 5 5 5, ये 70 कैसे रिकवर होगा, बस इतना समझा दो। बेटे एक बार क्वेश्चन मैंने देखा नहीं हूँ। वर्किंग कैपिटल कितना लगने वाला था देख लेते हैं। वर्किंग कैपिटल कहीं था ना यार, अच्छा 50 करोड़ लग रहा था, इनिशियल 50 करोड़ लग रहा था, तो 50 वो 50 करोड़ वो, और ये 5 5 5 5 20 ही है, तो टोटल मिलाकर कितना रिकवर हो जाएगा 70 करोड़। कुछ बच्चों का और दिमाग चल गया था, सर 5 साल लगना चाहिए ना वर्किंग कैपिटल, आप तो 4 ही साल लगा है, तो चलो पांचवें साल में एक बार करो माइनस और फिर प्लस हो जाएगा 75। क्या फर्क पड़ रहा भाई, इतना तो दिमाग चलाओगे। ये प्रॉब्लम कहाँ आ रही है बच्चों को मालूम है? लीजिंग है ना, लीजिंग जो ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे, लीजिंग में कुछ बच्चों का ये कहना सर 5 साल का प्रोजेक्ट है, डेप्रिसिएशन 4 ही साल तक लगाते, भाई क्या फर्क पड़ता, वही प्लस करोगे वही। और सुनो स्क्रैप वैल्यू, स्क्रैप वैल्यू भी तो मिलेगा कितना 5, तो ये आ गया मेरा free cash flow. Corporate valuation में मैं डिस्कस करूंगा फ्री कैश फ्लो क्या होता है, free cash flow to the firm, F C F आ गया, एफ सी एफ एफ भी बोल सकते हैं। ये आ गया सर, ये आ गया फ्री कैश फ्लो। आगे क्या होने वाला है, या उसका 50% हम करंट ईयर में लाएंगे और 50% नेक्स्ट ईयर में, तो इसका 50% करंट ईयर में और 50% नेक्स्ट ईयर में, इसका 50% करंट ईयर 50, और जो बचा हुआ 50% वो यहाँ प्लस हो जाएगा। तो टोटल रेमिटेंस आ गया रुपीस में ये, और रुपीस में आया एक्सचेंज रेट दिया हुआ है, डिवाइड करने से टोटल रेमिटेंस किस में आ गया, डॉलर्स में। और जो डॉलर्स में आया हमें टैक्स लगेगा, लेकिन यूएस गवर्नमेंट में भी 35% टैक्स, इस साल का टैक्स अगले साल, तो ये लगेगा टैक्स यूएस में, पर इंडियन टैक्स जो होगा वो क्या हो जाएगा, माइनस क्रेडिट मिल जाएगा। ओके सर, तो फाइनली क्या होगा, फाइनली टैक्स को एडजस्ट करने के बाद फ्री कैश फ्लो आ गया किसमें, रुपीस में, रुपीस में क्यों आएगा यार, कुछ भी लिखा गया है डॉलर्स में। फ्री कैश फ्लो आ गया डॉलर्स में, और उसको डिस्काउंटिंग करेंगे हम 15% के हिसाब से, तो डिस्काउंटिंग करने पे ये आ गया। और हमारा पैसा गया 200 करोड़, ये जाने वाला है 50 crore working capital divided by 57 से क्या करंट एक्सचेंज रेट, तो ये मेरा कैश आउटफ्लो है और ये नेगेटिव आ गया है, और नेगेटिव आ गया है तो क्या प्रोजेक्ट हमको करना चाहिए, प्रोजेक्ट हमें रिजेक्ट कर देना चाहिए। सर इतना बड़ा क्वेश्चन आने की उम्मीद कम है, पर मैं कह नहीं सकता। गुड, खत्म। सर कुछ क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन तो आप भी कर लेना यार, है ना। जी सर ठीक है, कुछ क्वेश्चंस हम कर लेंगे, डाउट्स आएगा तो पूछ लेंगे, हालांकि आप जवाब नहीं देते बेटे, मैं पक्का जवाब दूंगा, ठीक है, व्हाट्सअप कर देना, ठीक है, बाय बाय। अच्छा एक बात और सुनो, इस ये वीडियो अपलोड होगा, इसके कुछ घंटे बाद मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें कुछ स्पेशल क्वेश्चन है जो आपको करना है, मेरे बच्चों को करना है स्पेशली, उनको समझ में भी आ जाएगा, जैसे वो लेक्चर देखेंगे ना उनको समझ में आ जाएगा हाँ यार ये पॉइंट हमको कवर करना है। और 10 तारीख से पहले मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको कॉर्पोरेट वैल्यूएशन दे दूं जैसा कि मैंने प्रॉमिस की, प्रॉमिस किया था, और सर मर्जर भी दे दोगे क्या? जी ठीक, bye bye, thank you, thank you so much.